डॉक्टर निरिंद सेंक पूर्धियां लिखियां कहाणियां कटनामां ते वेर्वे पहला वेर्वा इतराज ते उनादे जुवाब्नियां वन गियां असी पहला एक कदे कीत्ताई नहीं कहो एनु कर्ण विले वाले असी पहले हुआले साड़े कोल साधन ही नहीं जानो साधन लोड़न उसा रुप्च दे हन तियो पुजाय जान दे हन इमें हो सकना संभव नहीं कहो इक कवारी कोशिश जरूर करांगे साड़े कोल योगता समरथा ही नहीं कहो जिना कोल योगता समरथा है उना तो सिखांगे मैं नी कर सकदा, मेरे तो नी होना, कहो मैं कर सकदा, मैं करांगा, मैं ही करांगा असी सारे बराबर के में हो सकदे हैं कहो, असी सारे बराबर हैं, क्योंके साड़ी सार्यां दी सूरज तोंदूरी बराबर है अगली व्याख्या स्यानी लोग थोड़े जे रुखे ते मयूस विखाई दन्दे हनु रुखे एसले क्योंके पावनामा वड़ी कमजोरी नी हुंदी मयूस एसले के जुब आपर रहा है ते कीता जा रहा हुंदे उस पिछले को जेव देशान तिमनोर्थानों जान दे हुंदे यह थार्थ दी सुजी उनानु मूर्खावांग परसाननी हुंदेंदी सो उँ उदास मयूस नजरोंडे हन अगली व्यक है यौरप दे देश छोटे हन पर हरेक देश दी विलखनत है यौरप विच चाली नलोवदेरे देश हन पर कुल अबादी चाली करोड नलोवदेरे उदार ती अजाद है इत्थोदे लोग किसे नमे विहार या विचारतारा नल हैरान नहीं हुंदे कला ते शिंगार ते पहरावे ते पोजन दे खेतर्च कुझ नमा सब तो पहलां पैरिस स्विच वापरत है जो नमा नहीं उस विच पैरिस दिल्चस्पी नहीं लगना तेकनोलोजी दे पक्खों जर्मनी मोरी है जर्मन कारांस संसार पर दी पहली पसांध है नमे डिजाइन दे निर्मान विच इटली अवल है अगली व्याक है लेखक कभी जा नावलकार किसे समाजिक कुरिती नूँ खतम ता नी कार सकदे परोधी पकड़ती लेकार दन्दे है उन्नीवी सदी दे मुढवेच राजा राम मोन राइदियां लिखता ने सतीदी रसम ते पबंदी लगवाई लंगाली नावलकारा ने बालवया ते बालविद्वावावानू अपने नावलांधा विशेपणाया जिस कारण बालवया ते पबंदी लगी ते विद्वाव्यानू परवान गीने अगली कहाणी बच्पन वेचिक व्यक्ति पंचियां दा गुलेल नाल शिकार करया करदा से जोदो व्याया गया कई सालों देकार बच्चा ना होया कारण कोई भी हो सकता है पर उचूरया करदा सी कि मैं क्योंके पंचियां दे बच्चे मारया करदा सी इस करके मेरे कार कोई बच्चा नहीं है एक थानेदा रन्ना हो गया उसोईदा सी मैं बेदोश्यानों तसी ये दन्दा सी जिनादी मैंनू ये सजा मिली है पिता पत्नी नाल नहीं, किसी होर औरत नाल रहंदा सी, ती दे मांच पुर्ष जात प्रती नफरत सी, जिडियों पती तेकड़न लगपे इतलाक हो गया मा मर गे ती इकल्दी रहे गे, पिता नाल बंदी नहीं सी, कोई माडा कारज करोगे कर्मा दे सिदा अंतानुसार पिष्टावा होएगा, हर करम दा हिसाब होएगा, यह हिसाब तुसी आप ही करोगे अगली व्याख्या, कुछ मुल्वान करना चाओगे तो मन बेचैन होएगा, किते जानवले काम दे नमे पक्खा बारे पता लगेगा मुश्कलां वदन गिया, पहला स्थिती विगड़ेगी, गुण्जलदार होएगी, पता लगेगा कि जमे मैं सोचियासियों में कुछ नहीं हो रहा तो जदों तुसी अपना उदेश त्यागन बारे सोच रहे होगे, उस समय कुछ वपरेगा, जिसनला आस बज जाएगी तुसी सोचोगे स्थिती मुश्कल जरूर है, पर संभव नहीं है, इका गर्ता वदेगी मांदी देग चीवेच हालरिजन लाग पैणगे, पकियां गंडांटी लियां होणगिया, सुरंग विच्चों चानना वखाई देन लाग पैएगा तिखे मोडा मगरों सिद्धी सडक दिसेगी, तो अंद हाट जाएगी, चाग ब्या जाएगी नजर नू सपष्ट विखाई देन लाग पैगा, वपारी, विज्यानी, खलाकार, कवी, लेकक, चिन तक, सारे इस परकर्याविचो गुजर दे है अगली व्याख्यार कोई समासी जदो पारत वीच ब्रह्मना ने चिरित्तर ते विहार दियां, उचियां, ते सुचियां, रवायता, स्थापत कीतियां से सदियां पहला सिंध प्रांत वीच पवित्तर पावनावा वाला एक विद्वान ब्रह्मन रेंदा से उदा पुत्तर एक नेमी जाब दे किसान दी सुंधर ती नल प्यार करदा से पर उन्हों पता सी कि उन्हों दिव्या लेई, पिता कदी नी मनने गा दोस्ता ने सजा देता कि उ लड़की नू पिता को ले जाए ते कहे ये लड़की ब्रह्मन है, मैंनों इस नल शादी करन दी आग्या दे पुत्तर ने लड़की नू ना दसया, उन्हों पिता को ले जाके किया ये ब्रह्मन है, ये सुनके लड़की ने किया, तुसी गल्थ कह रहे हो मैं ब्रह्मन नहीं है, मैं एक किसान दीती है लड़की दी गल्थ सुनके ब्रह्मन पिता ने मुस्कुरा के किया, बेटी तेरा पिता कोई होवे, तु ब्रह्मन है, सच्चा ब्रह्मन ना चूठ बोल दया, ना सुन दया ब्रह्मन पिता ने पुत्तर वाल संकेत कर देया किया, मामे ब्रह्मन दा पुत्तर है चूट बोलन कारणे ब्रह्मन नहीं है जे कर तू मेरी नूँ बढ़े ता मेरे लिए मान वड़ी गल होएगी ते जे तू एस गैर ब्रह्मन अलशादी करना चौनी है ता मैनों कोई दरास नहीं अगली कटना कई वर बच्चा मां दा कन फड़के जा कमीज दा बटनाद फड़के सौन जान दे ते जो तू बच्चा मां दा कन फड़दा है तो जान जान दी है कि हुने ने सौन है एस आदत दा आदार हुन दे कई सोच देयां उंगल अपने बुलते राख लेंदे कई सेर खुरकन लग पेंदे है कई चुटके वे जान लग पेंदे है इवें करना लोना दी एक आगरता वज जान दी है आइनस्टेन सोच देयां हाथ वेच रबड़ दी एक गेंद राख दासे इक वारी शिद्धत परी सोच दोरानों ने अपनी खाली मुठीय निकोट गे मिटी कि उंगलां दे नो दी हते लीच खुब गए अंग्रेजी दी पहली डिक्ष्नरी दा निर्माता अपनी मेज दे एक बिली बठांदा से जिस ते ओ खबा हत फेरदा रंदा से ते कई आनू चीकोदी खुशबू कि यानू सेब दी गंद इकागर होंच सहाई होंदी है अजयी परविर्ती हरेक व्यक्ती विच होंदी है एक दरजी खाने च दरजी रेडियो सुनदी है इंकाम कारदे सा जिलनू अजयी कोई आदत होंदी है वो देरे इकागर चितना कारज कर दे है अगली व्यक्ती लगातार सोच दे है जदो लगे कि इस मस्या दा हल नहीं सोच रहा ताई दिमाग वलों संकेत होंदा है कि इस मस्या बारे सोच दा बंद कार दे है दिमाग नू अपने टांग नाल काम करन दे है अराम करो इस मस्या दा खेड़ा चड़ो पामे असी ओस मस्या बारे सोचना बंद कार दने हैं पर दमाग दे अंदर एक होर दमाग हुन्द है जिन्नू अब चेतन कहन दिया है ए अंदरला दिमाग सोच दा रहन्द है ये सारे पक्खानू सोच के टुकमा हाल पेश कार दन्द है विज्यानियानू फोर मूले एमें लब देया ग्वाचियां कुझयां एमें लब पेद देया अगली कटना कई बर बंदा किसे दे सामने खलोता हुन्द है पर बोलो अपने आपनल रिया हुन्द है संताली वेच जदो पंजाब्च फसाद रंभ हो गय सी तलहौर विच निका लोकां दी हाजरी च पंडत नेरू ने इंदर कुमार गुजरालनू पुझया की ये फसाद रोके नी जा सकते उस वेड़े पंडत नेरू इंदर कुमार गुजरालनू इनना नी सी जान दा कि ओ दी सलाप पुझया ते जदो मगरों किसे ने गुजराल तो पुझया कि नेरू ने उथे हाजर होरने तावां तो नहीं उस तो इंदर प्रशन क्यों पुझया ता गुजरालने के आवास्त वेच मेरे सामने खलोते है नेरू प्रशन अपने आखनों कुछ रिया सी अगली कटना जदो लोकपलाई दी किसे मोहेम वेच शामल होगे ता निराश्ते परेशान होगे आगुआदा सारा जोर अपना परचार करवाण वावाखवाण, सनमान करवाण, हार पवाण ते फोटवाँ खिचवाणते होईगा उनदी लोकपलाई निरोल पखन्ड होगे एक स्कूल दी प्रिंसिपल ने अपने ते विद्यार्थियां दी यतना नाल स्कूल वेच चार कमरेव सुरवाई ते उनदी दुगाटनले स्थानक मंतरीनु ये सोचके बुलाया क्यों शायद होर कमरे उसारन ले कुझ सहयोग दे पर उस मंतरीने प्रिंसिपल नो डांट पाई के सद्धा पत्तर वेच उदा ना सब तो उपर क्यों नी छपया ते अलान केता के कमरेव लेग फांडी कतर करन ते खर्च करन सबंदी जांच करवाई जाएगी एहो जय व्यक्तियां देहत्थों होन हार विद्यार्थियानु पुर्षकार दवाणे होन हार ते लाइक विद्यार्थियानाल कोर अन्या हुंदा है अगली कटना अमरीका विच उद्योगिक करांती योरपदी करांती नड़ुपंजा साल पच्छड के आई पर अमरीका दी असलुद योगिक करांती कारुद योगने लियन्दी कारुद योगने अमरीका विच परिवर्थन ते विकास दी रफ्तारे नी तेज कर देती कि विवी सदी दे पहले अध तक इंगलेंड अमरीका तों पच्छड दुका सी कार उदियोग नालव पारक केंदरां, सडकां, पुडां, कोटलां, शैरां, सैर्स पटे आदा तेजी नालवे कास होया हर रेक कारई दीर अफ्तार तेज होगी दुजे विश्व युद विच इंगलेंड, फ्रांस, इटली, जर्मनी आद विच तबाई होई जद के अमरीकी करकार खानेया दा माल वी गया, इवें अमरीका विश्व शक्ती बढ़ गया विशाल खे तरफाल ते सिख्यत वस्सों, अमरीका दी शक्ती बढ़ ते अमरीका संसार वेच विकास दा इंजन बढ़ गया अगली कट्ना जदो सिद्धा हमला करोगे ता दुश्मन अपने मोर्चे थी होन कारण सकत हो जाएगा तो अडेली मुश्कलाओं पुझाएगा युद्वे चेकसर सिद्धा नहीं पासे तो नरम पासे तो हमला कीता जन्द है रूस्ते निपोलियन ने सिद्धा समणियों हमला कीता सी रूसी फॉज पिछे हट दी गई सी निपोलियन अग्गे बद्धा गया सी ति जदो निपोलियन बहत अंदर चला गया ता रूसी फॉजाँ पासेयां तो हमले करन लागत पईयां इना हमलिया नाल नेपोलियन दिया परिशानिया वदिया जिस कारणों नुँ होर अग्ये वदना पया रूसी फॉजांद अही उदेश सी के नेपोलियन अग्ये वदे ठांड शुरू होगी सी रूस दी जान लेवा ठांड कारण नेपोलियन दी छे लाख दी फॉजवेचो पंज लक फॉजी ते 90 प्रतिशत कोड़े ठंड दी पेट चड़ गए। रूस दी ठंड ने नेपोलियन दा लक तोड़ देता है। ए सुपरांत नेपोलियन दा पतन रम होया। हिटलर दा पतन भी रूस होते हमले नाल होया सी। रूस बारे कहा जान दा है कि रूस दा सब्तों शक्ती शाली जर्नेल रूस दी ठंड है। अगली व्यक्या बोलबाणी दा संदी है इनसान कैसा है। बैस दा संदी है कि ग्यान कैसा है। कुमांड तो पता लाग जान्द है कि पैसा किन्य संसकार दासनले के परवार कैसे हैं। तन्वाद